सब्सक्राइब करें पर चला है सोपर टेकनोलजी लेटास्ट वीडियो के लिए बेल आइकोन दबाएं वेलकम टू मैं चैनल सोपर टेकनोलजी मेरा नमन देफ दुल्ट इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सबसे पहले अपने फोर्ण से प्ले स्टोर ओपन करने प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहां पर टाइब करने गूगल मीट और इस एप को अपने फोन में इंस्टॉर कर लिना है एप को इंस्टॉर करने के बाद ओपन करने का एक कॉंटिनु पर क्लिक करने अप अलाओ अलाओ उसके बाद student को email id select करने की option आएगी जिसके साथ app को use करने अगर आप teacher हो तो आपने new meeting पे करने अगर आप student हो तो आपके पास two methods है meeting को join करने के लिए एक हम meeting code के तुरू, दूसरा है meeting link के तुरू पहले हम meeting link के तुरू meeting को join करके देखेंगे और बाद में meeting code के तुरू meeting को join करके देखेंगे दोस्तों जैसे teacher student को WhatsApp पे कोई link send करता है student ने उस link पे click करने जैसे student उस link पे click करेगा तो student के पास app को choose करने की option आएगी student ने app को choose करने app को choose करने के बाद यहाँ पे आएगा ask to join यहाँ पे student ने ask to join पे click करने जैसे teacher student को admit करतेगा तो student meeting में join हो जाएगा और दोस्तों मैं आपको second method बताना जाता हूँ second method है meeting code के तुरू अगर student meeting code के तुरू meeting join करना जाता है तो student ने कौन सा meeting code यहाँ पे use करने दोस्तों जो student को link आया था उसी में meeting code है student ने उसी link को open करना है दोस्तों यहाँ पे जो last के 10 digit है इसे आपने meeting code में डाल देनी है के यू वाई जे यू ए एक्स आई सी यू के यू वाई जे यू ए एक्स आई सी यू उसका जोएन पे click करना है दोस्तों अगर student meeting link के तुरू जोएन नहीं कर पा रहा तो student ने meeting code को use करना है last के 10 digit को उसके बाद यहाँ पे ask to join पे click करना है जैसे student ask to join पे click कर गया तो teacher के पास permission जाएगी student को admit करवाने के लिए जैसे teacher student की permission को accept कर लेगा तो student यहाँ पे join कर जाएगा meeting में तो अगर आपकी google meet के rated को query है तो आप मेरी वीडियो के comment box में comment केजिए मैं आपके हर comment कर अप्लाइ करूँगा thank you for watching please subscribe my channel for more technical updates